Hello friend, welcome to study with Saudagar. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग वृत्त का क्षेत्रफल और परिधि निकालना सीखेंगे यदि उसकी त्रिज्या दिया रहे और यदि उसकी व्यास दिया रहे तब। तो हम लोग पहले जान लेते हैं कि वृत्त का क्षेत्रफल और परिधि का सूत्र क्या होता है। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे वृत्त का क्षेत्रफल बराबर, वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र होता है pi r square, pi r square. उसके बाद वृत्त की परिधि जो होती है, वृत्त की परिधि वो होती है टू पाई आर. क्या होती है? Two pi are. और यदि वृत्त का व्यास पूछ दे, ठीक, वृत्त का व्यास, तो वो होता है टू आर. कभी-कभी होता क्या है, व्यास दिया रहता है और उसकी त्रिज्या पूछता है, व्यास दिया हुआ रहता है, उसके बाद वृत्त की त्रिज्या पूछता है, तब हम लोग को क्या हो जाएगा, डी बटे टू, यानी व्यास बटे दो हो जाएगा। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, व्यास बटे दो। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर प्रश्न लिखा गया है कि उस वृत्त का क्षेत्रफल और परिधि ज्ञात करें जिसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर हो। त्रिज्या दिया गया है, तब इसका क्षेत्रफल और परिधि ज्ञात करना। तो क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर. हम लोग लिखेंगे वृत्त का क्षेत्रफल बराबर, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, पाई आर स्क्वायर. अब हम लोग जान लेते हैं ये पाई जो है इसका मान कितना होता है। देखिए पाई का दो मान होता है, एक होता है बाईस बटे सात और इसी को दशमलव में अगर रहेगा तो वो होता है तीन पॉइंट एक चार। हम लोग अपने सुविधा अनुसार इसका मान लेंगे। तो यहाँ पर बाईस बटा सात वाला हम लेंगे क्योंकि आर का मान सात सेंटीमीटर है, तो लिखेंगे बाईस बटा सात गुना आर स्क्वायर है तो दो बार हमको आर लिखना पड़ेगा, यानी सात गुने सात। अब हम लोग इसको काट लेंगे, सात से ये कट जाएगा, तब हम लोग क्या करेंगे, गुना कर लेंगे। तो यहाँ पर गुना करेंगे बाईस गुना सात। जब बाईस गुना सात करते हैं तो सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर हमें आता है क्या, तो उसका क्षेत्रफल। और अब हम लोग क्या करेंगे, वृत्त की परिधि निकाल लेते हैं। तो हम लोग लिखेंगे वृत्त की परिधि बराबर, लिखेंगे वृत्त की परिधि बराबर क्या होता है, तो टू पाई आर होता है, टू पाई आर. पहले ये समझ लेते हैं ये परिधि क्या होता है। देखिए यहाँ पर ये इस तरह घुमा है, इसी को हम लोग जब चौड़ा कर देंगे तो वो एक लाइन यानी एक क्या कहें तार के रूप में हो जाएगा, यानी उसके चारों ओर का यहाँ से यहाँ तक की लंबाई ही उसकी परिधि कहलाता है। तो हमारा हो जाएगा टू पाई आर, तो लिखेंगे दो गुना बाईस बटा सात गुने सात। इस जब सात को सात से काटेंगे तो हमें आ जाएगा चौवालीस सेंटीमीटर, चौवालीस सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, जब सात सेंटीमीटर उसकी त्रिज्या थी तब उसका क्षेत्रफल आया एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर, तब उसका परिधि आया चौवालीस सेंटीमीटर।
इस तरह आप आसानी से वृत्त का क्षेत्रफल और परिधि निकाल सकते हैं। आइए इस पर एक और प्रश्न करते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। इसमें प्रश्न पूछा है कि उस वृत्त का क्षेत्रफल तथा परिधि ज्ञात करें जिसका व्यास जो है कितना है 28 सेंटीमीटर। यानी अगर हमें ये वृत्त हो गया, यहाँ से यहाँ तक की लंबाई है 28 सेंटीमीटर और जब व्यास दिया है 28 सेंटीमीटर यानी डी बराबर 28 सेंटीमीटर, तो हमें त्रिज्या कितना हो जाएगा, तो त्रिज्या हो जाता है डी बटे टू, डी बटे टू यानी इसका आधा हम लोग लिखेंगे अट्ठाईस बटे दो, इसको जब काटेंगे तो चौदह आ जाएगा। त्रिज्या हमें कितना आ गया, चौदह सेंटीमीटर आ गया। अब हम लोग आराम से लिखेंगे कि वृत्त का क्षेत्रफल बराबर, लिखेंगे वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. अब हम लोग इस पर मान बैठा लेंगे, लिखेंगे बाईस बटा सात गुने चौदह गुने चौदह, सात से काटेंगे सात दूनी चौदह। अब हम लोग इसको गुना कर लेते हैं तो लिखेंगे बाईस दूना कितना होता है चौवालीस गुने चौदह, चौवालीस गुने क्या हो गया चौदह। जब इसको गुना करेंगे तो चौदह चौक क्या होगा छप्पन का छः बाकी पाँच, चौदह चौक छप्पन और पाँच कितना हो जाएगा इकसठ, यानी छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। ये क्या आ गया तो वृत्त का क्षेत्रफल। और परिधि का क्या सूत्र होता है तो लिखेंगे वृत्त का परिधि बराबर, वृत्त का परिधि बराबर टू पाई आर यानी दो गुने बाईस बटा सात गुने चौदह। इसको जब काटेंगे सात से सात दूनी चौदह, इसलिए हो जाएगा दो दूनी चार और गुना बाईस, बाईस गुना चार करेंगे तो हमें आ जाएगा चार दूनी आठ, चार दूनी आठ यानी अट्ठासी सेंटीमीटर। इस तरह आप आसानी से वृत्त के इस तरह के सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।